Hello student, KD the mathtuber channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम बात करें continuity यानी सांतत्य के पार्ट नंबर 4 की, जिसमें कि मैं आपको एक इंटरेस्टिंग टॉपिक बताऊंगा जो कि IIT NDA के सिलेबस से रिलेटेड है, jump of discontinuity यानी असततता का उछाल। अब देखिए, मैंने आपको पार्ट नंबर 3 में Types of discontinuity यानी असततता के प्रकार के बारे में बताया था। तो अगर आपने continuity के बाकी 3 पार्ट नहीं देखे हैं तो आपको प्लेलिस्ट में जाकर वो देख सकते हैं, जिसकी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन पर दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम देखेंगे basic concept jump of discontinuity का, और साथ ही साथ इससे रिलेटेड 2-3 एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन भी देखेंगे। सबसे पहले देखिए कि ये होता क्या है। जैसे मान लो y equal अपना f of x है, ये कोई फंक्शन है, और x equal a belongs to R, ये कोई रियल नंबर है, कोई वास्तविक संख्या है। अब देखिए यहाँ पर जैसा कि अपन जानते हैं, जब अपन कोई ग्राफ बनाते हैं तो वहाँ कई चीज़ें होती हैं। जैसे कि मान लो ये x equal a है x axis पर, ठीक, तो ए की जो रेंज है f of a वो जस्ट इसके ऊपर होगी, और मान लो इस पर हमने RHL निकाली, वो आपकी कुछ इस तरह आ रही है, ये आपकी राइट हैंड लिमिट हो गई RHL दाईं सीमा, और ये आपकी हो गई मान लो इसकी LHL। अब क्योंकि यहाँ आपको दिख रहा है कि RHL और LHL दोनों का ग्राफ पूरा पूरा शो हो रहा है, इसका मतलब इससे ये निष्कर्ष निकल रहा है कि RHL भी एक रियल नंबर है और LHL भी एक रियल नंबर है। लेकिन यहाँ ये ध्यान रहे RHL और LHL इस तरह के एक स्लोप में नहीं है। अब एक स्लोप में नहीं है, इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों रियल तो हैं लेकिन RHL और LHL equal नहीं है। अब आपसे कोई पूछे कि इस तरह की असततता को क्या कहते हैं, तो ये मैंने आपको पिछले वीडियो में ही बताया था कि इस तरह की असततता को अपन कहते हैं अविस्थापनीय असततता। क्लियर? अविस्थापनीय असततता को आप इस तरह से भी कह सकते हो कि नॉन डिस्प्लेसमेंट discontinuity. क्लियर? इस तरह। और इसकी फुल डिटेल आपको देखनी है तो आप पिछले वीडियो में देख सकते हो। तो कुल मिला के बात ये हुई कि RHL और LHL यहाँ इक्वल नहीं है। अब देखिए इक्वल नहीं है तो ये जो गैप आपको दिख रहा है, ये जो RHL और LHL के बीच में, इस गैप को ही अपन कहते हैं J। J का मतलब होता है jump of discontinuity यानी असततता का उछाल। अब इसको निकालते कैसे हैं, इसे हम निकालते हैं mod of RHL minus LHL। Clear? यहाँ पर एक स्टूडेंट ये भी ध्यान रहे कि अगर किसी इंटरवल में कोई फंक्शन ऐसा है जिसमें कि ये जे की वैल्यू हमेशा फिक्स है, जैसे कि आप देखते हो कि अपन कई बार देखते हैं महत्तम पूर्णांक फलन जैसे GIX होता है, तो ऐसे फंक्शन को अपन कहते हैं पीस वाइज सतत, पीस वाइज सतत या विभागी सतत, क्योंकि आप देख सकते हो कि इसमें हमेशा RHL और LHL का डिफरेंस बराबर ही रहता है। जैसे आपने इसका ग्राफ देखा होगा, GIX का अगर हम ग्राफ देखें तो जैसे ये 0 1 2 3 इस तरह से मान लो है, तो आप देख सकते हो कि 0 से 1 का अगर मैं ग्राफ देखूं तो ये कुछ इस तरह से रहता है यहाँ पर, और अगर 1 और 2 के बीच का देखूं तो ये इस तरह से रहता है। तो इसकी RHL और LHL में आप हमेशा देखेंगे तो ये 1 का डिफरेंस आएगा यहाँ पर, तो 1 का जो डिफरेंस आएगा इसी वजह से यहाँ पर अपन इसको क्या कहेंगे, पीस वाइज सतत या विभागी सतत, क्योंकि आप चाहे कोई से भी इंटरवल को देख लें इसमें हमेशा RHL और LHL का डिफरेंस सेम है। तो ये तो था स्टूडेंट हमारा एक टॉपिक jump of discontinuity. अब मैं आपको IIT में आए हुए दो important question बता रहा हूँ जो कि इसी टॉपिक से रिलेटेड हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ स्टूडेंट अपना एक टॉपिक है असततता का उछाल यानी jump of discontinuity पूछी है और आपको ये एक आंशिक फलन दिया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कभी भी असततता का उछाल पूछा हो तो आपको दो वैल्यू तुरंत उसके लिए फाइंड आउट करनी है, एक तो RHL और दूसरी LHL। तो देखते हैं RHL का फॉर्मूला हम सभी जानते हैं कि f of a plus 0 equal limit h tends to 0 f of a plus h होता है, जबकि LHL का फॉर्मूला अगर हम देखें तो f of a minus 0 equal limit h tends to 0 f of a minus h होता है। अब यहाँ ए की वैल्यू आपकी हो जाएगी pi by 2 plus 0 equal limit h tends to 0 f of pi by 2 plus h। और अगर अपन इसकी बात करें तो ये आपका pi by 2 minus 0 equal हो जाएगा limit h tends to 0 f of pi by 2 minus h। तो ये दो कंडीशन है, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं लिमिट h tends to 0। अब ये पाई बाई 2 प्लस h कैसी वैल्यू है, पाई बाई 2 से बड़ी है, तो अपन इसको यहाँ रख देंगे, ये sorry x greater than pi by 2 है, ठीक। तो ये इसमें अपन ग्रेटर देन में इसको रखेंगे। तो चलिए RHL की वैल्यू देखते हैं क्या आएगी। तो यहाँ जब मैं इसको रखूँगा तो pi GI of pi by 2 plus h और ये आपका हो रहा है -1। अब इसकी वैल्यू एक बार देखिए, मैं आपको बता देता हूं कि ये कहाँ पर रन करेगा। देखिए जैसा कि आप जानते हो पाई बाई 2 की वैल्यू 1.57 है। अब 1.57 में जब मैं h को ऐड करूंगा तो ये 1 और 2 के बीच में आएगा। अब 1 और 2 के बीच का GI मान हमेशा 1 ही होता है, तो इसकी वैल्यू 1 आएगी तो 1 इंटू पाई क्या हो जाएगा, पाई। तो यहाँ आपका हो जाएगा पाई -1। तो फाइनली आपका ये हो गया RHL। तो RHL आपने देखा ये निकला अपना पाई -1। यहाँ मैं एक बार आपको फिर से बता दे रहा हूँ कि GI of pi by 2 plus h की वैल्यू मैंने 1 कैसे निकाली। देखिए आप जानते हो पाई की अप्रोक्सीमेट वैल्यू 3.14 होती है, तो पाई बाई 2 की अप्रोक्सीमेट वैल्यू 1.57 होगी। अब यहाँ पर देखिए जैसे कि ये पाई बाई 2 है और ये आपका पाई बाई 2 प्लस एच है, ठीक। अब जैसा कि हम जानते हैं कि जो पाई बाई 2 1.57 है, तो ये आपका 1 और 2 के बीच में आएगा, तो ये दोनों राशियाँ 1 और 2 के बीच में रहेंगी। तो GI जो है वो हमेशा छोटे मान को सिलेक्ट करता है, इसीलिए मैंने यहाँ किसको लिया था, 1 को। तो 1 इंटू पाई क्या हो गया, पाई, और इस तरह ये होगी RHL। अब यही सेम अपन पूरी कंडीशन किसके लिए देखेंगे, LHL के लिए। LHL के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर है limit h tends to 0 f of pi by 2 minus h। तो यहाँ आप देख सकते हो पाई बाई 2 माइनस एच यानी ये पाई बाई 2 से कम है, तो आप इसको ये ऊपर वाले फंक्शन में ले चलोगे। तो कैसे, लिमिट h tends to 0, ये आपका स्टूडेंट यहाँ पर हो जाएगा cos inverse of cot of pi by 2 minus h। तो चलिए देख लेते हैं, limit h tends to 0 cos inverse. अब आप जानते हो कॉट 90 माइनस थीटा क्या होता है, ये आपका tan theta होता है। चलिए अब ये वैल्यू पुट कर देंगे तो ये h की जगह 0 हो जाएगा आपका cos inverse of tan 0। तो cos inverse of tan 0 की वैल्यू हो जाएगी 0, और आप जानते हो 0 जो है वो cos में वैल्यू होती है 90 की, तो ये cos से cos inverse हो जाएगा यहाँ पर एलिमिनेट, तो यहाँ बचेगा पाई बाई 2। तो ये स्टूडेंट आपने देखा RHL की वैल्यू आई पाई -1, LHL की वैल्यू आई पाई -2। अब जो J है यानी Jump of discontinuity, असततता का उछाल, उसका फॉर्मूला क्या था, mod of RHL minus LHL। तो आप जानते हो RHL यहाँ पर क्या आया था, पाई -1, LHL आपका आया है पाई बाई 2। तो पाई में से जब आप पाई बाई 2 को कैंसिल करेंगे तो ये पाई बाई 2 माइनस 1 आ जाएगा। क्लियर। तो ये आपका हुआ क्वेश्चन IIT में आया हुआ, IIT 2013, important question है।
एक मैं आपको इसी पैटर्न का क्वेश्चन और बता रहा हूँ। तो अगला जो क्वेश्चन आप देख रहे हो इसमें भी एक आंशिक फलन दिया हुआ है और इसमें भी jump of discontinuity पूछी है, असततता का उछाल, और ये आपका IIT 2010 का क्वेश्चन है। तो फिर से देखते हैं, मैंने आपको बताया था दो वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, RHL और LHL की। तो RHL का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, f of a plus 0 equal limit h tends to 0 f of a plus h, और LHL क्या हो जाएगी, f of a minus 0 equal limit h tends to 0 f of a minus h। तो यहाँ देखते हैं अपन a की वैल्यू क्या है student, pi by 4 plus 0 equal ये आपका हो जाएगा limit h tends to 0 f of pi by 2 plus h, और इधर आपका हो जाएगा f of pi by 2 minus 0 equal limit h tends to 0 f of pi by 2 minus h। Clear? तो देखते हैं लिमिट h tends to 0। अब पाई बाई 2 प्लस h कैसी वैल्यू है, यहाँ पर ये सॉरी ए की वैल्यू पाई बाई 4 है, ये ए की वैल्यू ए यहाँ पर है, ए की वैल्यू अपन ने क्या ली है पाई बाई 4। तो ये थोड़ा सा ध्यान देंगे आप। पाई बाई 4 प्लस एच के लिए आप देख रहे हो ये x greater than pi by 4 वाला फंक्शन अपन लेंगे, तो pi into G I of pi by 4 plus h और ये माइनस का 1 हो जाएगा। और यहाँ अगर हम बात करें तो लिमिट h tends to 0, अब ये f of pi by 4 minus h है, ये पाई बाई 4 से छोटा है तो ये ऊपर रखेंगे आप, तो tan inverse of tan pi by 4 minus h। चलिए देखते हैं अब यहाँ इसकी वैल्यू थोड़ा हम कैलकुलेट करेंगे। देखिए इसकी G I of pi by 4 plus h की वैल्यू क्या होगी, उसके लिए यहाँ थोड़ा आप कंसेप्ट पर ध्यान दें। जैसे कि आप जानते हो कि पाई की अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या होती है 3.14, तो आपकी पाई बाई 4 की जो अप्रोक्सीमेट वैल्यू होगी वो जब मैं इसको 4 से डिवाइड करूँगा तो ये आपकी हो जाएगी यहाँ पर 0.78 के समथिंग। तो जो पाई बाई 4 प्लस एच है ये यहाँ पर ध्यान रहे कि ये अप्रोक्सीमेट 0 और 1 के बीच में रिलाई करेगा, यानी 0 और 1 के बीच में आएगा। अब जैसा कि आप जानते हो कि GI मान यानी महत्तम पूर्णांक मान हमेशा छोटे वैल्यू को सिलेक्ट करता है, छोटे पूर्णांक को सिलेक्ट करता है, तो 0 और 1 के बीच में आने से इसकी वैल्यू आप क्या लेंगे 0। तो चलिए यहाँ देखते हैं अपन, तो इसकी वैल्यू तो स्टूडेंट क्या हो गई 0, तो 0 का इंटू पाई में करेंगे 0, तो ये आपकी वैल्यू आ गई -1। अब चलते हैं इधर अपन LHL की तरफ, तो यहाँ tan inverse से तो tan eliminate हो रहा है, लिमिट लगाएंगे h 0 में जाएगा, यहाँ पाई बाई 4। अब चलते हैं जे यानी jump of discontinuity का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, Mod of RHL minus LHL। तो RHL क्या है आपका, ये -1 माइनस LHL क्या है पाई बाई 4। अब आप देख सकते हो यहाँ मॉड माइनस को खा जाएगा, तो यहाँ आपका स्टूडेंट क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पर ये आपका pi by 4 plus 1। Clear. तो स्टूडेंट इस वीडियो में मैंने आपको Jump of discontinuity के बारे में बताया, और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप चैनल के एंड स्क्रीन और डिस्क्रिप्शन पर जाकर पहले के वीडियो की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो thanks for watching.